तो स्वागत है आपका कॉन्सेप्ट ट्यूटोरियल में। तो पिछले वीडियो में हम लोगों ने प्रश्नावली 4.1 का चार क्वेश्चन सॉल्व किए थे, वन टू थ्री फोर। लेकिन इस वीडियो में हम लोग चार क्वेश्चन और सॉल्व करने वाले हैं, फाइव सिक्स सेवन एंड एट। जो लोग मेरा पिछला वीडियो नहीं देखे हैं वे लोग पिछला वीडियो देख लें। तो आइए हम स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव से। क्वेश्चन नंबर फाइव क्या है, two x minus one into x minus three बराबर x plus five into x minus one. तो इसको सॉल्व करने के लिए क्या करेंगे, ये टू एक्स है, टू एक्स से दोनों मल्टीप्लाई करेंगे, फिर माइनस वन से दोनों मल्टीप्लाई करेंगे। तो टू एक्स से मल्टीप्लाई करते हैं, टू एक्स में एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो टू एक्स स्क्वायर हो जाएगा, फिर plus minus minus two x में थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो थ्री टू जा सिक्स एक्स हो जाएगा। अब माइनस वन में वन से दोनों में गुना करेंगे तो माइनस वन में एक्स से गुना करेंगे तो प्लस माइनस माइनस वन में एक्स से गुना करेंगे तो वन एक्स, ये हो जाएगा माइनस माइनस प्लस वन में थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो हो जाएगा थ्री बराबर। वही काम करेंगे यहाँ पर भी, एक्स में एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो एक्स स्क्वायर ये हो जाएगा प्लस माइनस माइनस एक्स में वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो वन एक्स हो जाएगा। अब फाइव में दोनों से मल्टीप्लाई करेंगे तो प्लस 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 फाइव में एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो five x plus minus minus five में वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस फाइव। अब देखिए ये इसको बोलते हैं लेफ्ट हैंड साइड, इसको राइट हैंड साइड। तो राइट हैंड साइड को लाते हैं लेफ्ट हैंड साइड में। तो क्या रूल है, जो प्लस में होता है वो माइनस में हो जाता है, जो माइनस में होता है वो प्लस में हो जाता है। तो दूसरा टू एक्स स्क्वायर ऐसे ही उतार दिए, इसके जात का ये है तो इसको इधर लाते हैं तो प्लस इधर आएगा तो minus two x square minus x square हो जाएगा, तो माइनस सिक्स एक्स ऐसे ही उतार दिए, फिर माइनस एक्स इधर आएगा तो प्लस एक्स हो जाएगा, फिर माइनस वन एक्स ऐसे ही उतार दिए, इसके जात का ये है तो इसके सामने ला देते हैं, प्लस फाइव एक्स इधर आएगा तो माइनस फाइव एक्स हो जाएगा, फिर प्लस थ्री ऐसे ही उतार दिए, माइनस फाइव को इधर लाएंगे तो प्लस फाइव हो जाएगा बराबर जीरो। अब देखिए टू एक्स स्क्वायर में माइनस एक्स स्क्वायर घटेगा तो कितना हो जाएगा वन एक्स स्क्वायर यानी कि एक्स स्क्वायर। ये दोनों को हम जोड़ते हैं तो माइनस फाइव एक्स हो जाएगा, ये दोनों को जोड़ते हैं तो माइनस सिक्स एक्स हो जाएगा, और ये दोनों को जोड़ते हैं तो प्लस एट हो जाएगा बराबर जीरो। ये एक्स स्क्वायर ये दोनों को अगर जोड़ देंगे तो minus eleven x plus eight बराबर जीरो। तो क्या यह द्विघात समीकरण है? हाँ, यह द्विघात समीकरण है। क्यों? क्योंकि इसका घात दो है।
अब सॉल्व करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स को। क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या कह रहा है, x square plus three x plus one बराबर एक्स माइनस टू का होल स्क्वायर। तो ये क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए आपको ये फॉर्मूला याद होना चाहिए, ए माइनस बी का होल स्क्वायर बराबर A square plus B square minus two A B, ये याद होना चाहिए आपको। तो आइए <clears throat> इसको ऐसे उतार देते हैं, x square plus three x plus one बराबर इसको ए स्क्वायर प्लस बी, ये फॉर्मूला हम सेट करते हैं, ए माइनस बी का होल स्क्वायर है तो ये हो गया A square plus B square minus two into A into B बराबर A square x square plus three x plus one बराबर एक्स स्क्वायर प्लस दो का स्क्वायर कितना हो जाएगा चार, ये माइनस टू टू जा फोर एक्स। अब देखिए ये एक्स स्क्वायर एक्स स्क्वायर को इधर लाते हैं तो माइनस एक्स स्क्वायर हो जाएगा, इसको इसके सामने इसको लाते हैं, क्यों, क्योंकि इसके जात का है, प्लस थ्री एक्स ऐसे ही उतार दिए, इसके जात का ये है तो इधर लाएंगे तो प्लस फोर एक्स हो जाएगा, फिर प्लस वन, अब प्लस फोर इधर लाएंगे तो माइनस फोर हो जाएगा बराबर जीरो। अब देखिए plus x square minus x square cut गया तो कितना बचा three x plus four x seven x, ये दोनों को घटाएंगे तो माइनस थ्री बराबर जीरो बराबर सेवन एक्स माइनस थ्री बराबर जीरो। तो नहीं, यह क्या यह द्विघात समीकरण है, तो नहीं, यह द्विघात समीकरण नहीं है, क्यों, क्योंकि इसका घात दो नहीं है। अब सॉल्व करते हैं क्वेश्चन नंबर सात को। क्वेश्चन नंबर सेवन क्या कह रहा है, ए प्लस बी का whole cube x plus two का होल क्यू है बराबर two x into A square x square minus one, ये क्वेश्चन है। तो ये क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए आपको ये फॉर्मूला याद होना चाहिए, ए प्लस बी का होल क्यू बराबर होता है A cube plus B cube plus three A B into A plus B, ये आपको फॉर्मूला याद होना चाहिए। तो ये इसको इस फॉर्मूले पर इसको सेट करते हैं, ए प्लस बी का होल क्यू है तो A cube plus B cube plus three into A into B, A plus B है तो इंटू ए प्लस बी बराबर, अब इस टू एक्स में दोनों से मल्टीप्लाई करते हैं तो two x cube plus minus minus two x में वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा टू एक्स। अब देखिए एक्स क्यू प्लस दो का होल क्यू एट हो जाएगा, यहाँ पर सॉल्व कर दिए, देखिए दो का होल क्यू आठ हो जाएगा, प्लस थ्री टू जा six x into x plus two, x plus two ऐसे ही उतार दिए, बराबर two x cube minus two x ऐसे ही उतार दिए। अब देखिए x cube plus eight plus six x में एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो six square plus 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 six two जा ट्वेल्व एक्स बराबर two x cube minus two x ऐसे उतार दिए। तो अब देखिए एक्स क्यू माइन माइनस ये कहाँ से two x cube two x cube कहाँ से आ गया, यहाँ से आ गया, प्लस टू एक्स क्यू इधर आएगा तो माइनस टू एक्स क्यू हो गया, इसके बगल में लिख दिए क्योंकि इसका जात है, plus eight plus six x square ऐसे ही उतार दिए, प्लस ट्वेल्व एक्स प्लस इसके जात का ये है तो इसके सामने आ जाएगा तो माइनस टू एक्स आएगा तो इधर प्लस टू एक्स हो जाएगा बराबर जीरो बराबर x cube minus two x cube plus eight बराबर plus six x square plus fourteen x बराबर जीरो। तो कितना हो जाएगा, इसको अगर घटाएंगे तो माइनस वन एक्स क्यू हो जाएगा, प्लस आठ प्लस छः एक्स स्क्वायर प्लस चौदह एक्स बराबर जीरो। तो माइनस वन एक्स क्यू यानी कि x cube minus x cube plus six x square plus चौदह एक्स प्लस आठ बराबर जीरो। तो क्या यह द्विघात समीकरण है? नहीं, नहीं, यह द्विघात समीकरण नहीं है क्योंकि यहाँ ये त्रिघाती है। अब सोल्व करते हैं question number eight. Question number eight क्या है, x cube minus four x square minus x plus one बराबर एक्स माइनस टू का होल क्यू, यानी कि ए माइनस बी का होल क्यू के रूप में है। तो इसको सॉल्व करने के लिए आपको ये फॉर्मूला याद होना चाहिए, ए माइनस बी का होल क्यू बराबर a cube minus b cube minus three a b into a minus b. तो देखिए x cube minus four x square minus x plus one, इसको ऐसे उतार दिए हम बराबर। अब इसको इस फार्मूला पर सेट करते हैं, ए माइनस बी के होल क्यू के रूप में है तो a cube minus b cube minus three into a into b into a minus b, इसको ऐसे ही उतार दिए, x cube minus four x square minus x plus one बराबर एक्स क्यू माइनस टू का whole cube eight minus three two जा six x into a minus b यानी कि एक्स माइनस टू।
X cube minus four x square minus x plus one बराबर x cube minus eight minus six में एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो सिक्स एक्स स्क्वायर हो जाएगा और माइनस माइनस प्लस सिक्स में टू से मल्टीप्लाई करें सिक्स टू जा ट्वेल्व एक्स बराबर जीरो। तो x cube minus x cube इधर प्लस एक्स क्यू बराबर किधर आएगा तो माइनस एक्स क्यू हो जाएगा, माइनस फोर एक्स स्क्वायर ऐसे उतार दिए, अब माइनस सिक्स स्क्वायर बराबर किधर आएगा तो प्लस सिक्स स्क्वायर हो जाएगा, माइनस एक्स को ऐसे ही उतार दिए तो इसके जात का ये है प्लस बारह एक्स, तो प्लस बारह एक्स इधर आएगा तो माइनस बारह एक्स हो जाएगा, प्लस वन आप माइनस एट बराबर किधर आएगा तो प्लस एट हो जाएगा बराबर जीरो। अब देखिए plus x cube minus x cube दोनों कट गया। अब इसको सॉल्व करते हैं four x square plus six square, तो दोनों को अगर घटाएंगे तो टू एक्स स्क्वायर हो जाएगा, दोनों को और जोड़ते हैं तो माइनस तेरह एक्स हो जाएगा, ए वन प्लस एट कितना हो जाएगा नाइन बराबर जीरो। तो two x square minus thirteen x plus nine बराबर जीरो। तो क्या यह द्विघात समीकरण है? तो हाँ, यह द्विघात समीकरण है। क्यों? क्योंकि इसका घात दो है। तो हम लोगों ने टोटल आठ क्वेश्चन सॉल्व कर लिए हैं।